Hello everyone, how are you. आज हम डिस्टिंग्विश करेंगे 1 degree, 2 degree and 3 degree alcohol को। क्या मतलब हुआ डिस्टिंग्विश करेंगे या डिफरेंशिएट करेंगे? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ डायरेक्टली कि अगर मैं आपको तीन टेस्ट ट्यूब में 1 degree, 2 degree and 3 degree alcohol दे दूं और मैं कहूं कि आप मुझे at the end of the class ये बताओगे कि किस टेस्ट ट्यूब में 1 डिग्री अल्कोहल था, किस टेस्ट ट्यूब में 2 डिग्री अल्कोहल था एंड किस टेस्ट ट्यूब में 3 डिग्री अल्कोहल था। It's your choice, आप कोई भी टेस्ट करो तो आप वो कौन से टेस्ट दोगे उनको डिस्टिंग्विश करने के लिए, अलग अलग अल्कोहल्स को पता करने के लिए, that is our distinguish और distinction between 1 degree, 2 degree and 3 degree alcohol. तो इसके लिए कुछ पर्टिकुलर टेस्ट होते हैं, that is oxidation. Oxidation एक टेस्ट नहीं, एक प्रोसेस हो गया, लेकिन उससे भी हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। Second test is Victor Meyer test and third is Lucas test. Lucas test तो बहुत ही सिंपल है, उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। आज हम कवर करेंगे Victor Meyer Test को। ये भी बहुत सिंपल है, आपको जस्ट एक फॉर्मेट याद करना है और उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग कलर देख के आपको पता लगा लेना है कि which is 1 degree, 2 degree और 3 डिग्री। एंड क्योंकि मैंने ऑक्सीडेशन को पिछली क्लास में आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है कि 1 डिग्री अल्कोहल एल्डिहाइड बनाता है, 2 डिग्री अल्कोहल कीटोन बनाता है एंड 3 डिग्री ऑक्सीडाइज नहीं होते हैं अनटिल अनलेस उसमें कोई एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ना डाले। तो ये सब मैंने ऑक्सीडेशन वाले चैप्टर में कंप्लीट करवा रखा है। आज हमारा टारगेट है Victor Meyer Test का, तो आराम से समझेंगे Victor Meyer Test, बहुत सिंपल है, तो सब कुछ भूल जाओ और Victor Meyer Test पे ध्यान दो। It differentiates 1 degree, 2 degree and 3 degree alcohol, अभी मैंने बताया। सबसे पहले इस फॉर्मेट को समझने की कोशिश करो। देखो ये रहा हमारा R O H, it can be 1 degree, it can be 2 degree, it can be 3 degree alcohol. तो ये रिएक्ट कर रहा है आयोडीन से, आई टू से, in the presence of phosphorus. क्या बनाएगा वो? जो बनाएगा प्रोडक्ट, वो प्रोडक्ट रिएक्ट करेगा ए जी एन ओ टू से, that is silver nitrite. फिर एक प्रोडक्ट बनेगा, अभी हम देखेंगे कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, क्या होगा रिएक्शन। अभी बस ये समझो कि जो भी प्रोडक्ट बनेगा वो रिएक्ट करेगा ए जी एन ओ टू से, then जो प्रोडक्ट बनेगा वो रिएक्ट करेगा एच एन ओ टू से, that is our nitrous acid. And H N O two की रिएक्शन के बाद जो भी प्रोडक्ट बनेगा, जब वो एन ए ओ एच से रिएक्ट करता है तो देखो क्या होता है। अगर ये आर ओ एच वाला अल्कोहल 1 डिग्री है, then it will show red colour, मतलब कि जिस टेस्ट ट्यूब में वो 1 डिग्री अल्कोहल था, अब उसका कलर कैसा हो जाएगा, रेड कलर हो जाएगा if there is a 1 degree alcohol. अगर वो 2 डिग्री अल्कोहल है तो ब्लू कलर हो जाएगा, और वो 3 डिग्री अल्कोहल है तो कलरलेस रहेगा, कोई भी रिएक्शन नहीं होगी। अब ये कैसे होता है इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे 1 डिग्री अल्कोहल के लिए। मैं आपको 1 डिग्री और 2 डिग्री बताऊंगा, 3 डिग्री आप ऑटोमेटिक समझ जाओगे। आपको क्या करना है, फॉर्मेट याद होना चाहिए क्या कि R O H plus P I two plus A G N O two plus H N O two plus N O H, 1 degree red, 2 degree blue, 3 degree colour. Complete हो गया यहाँ पे हमारा Victor Meyer Test. बस इस रिएक्शन को समझ जाओगे, ये रिएक्शन भी बहुत सिंपल है। तो 1 डिग्री अल्कोहल के लिए देखते हैं कि 1 डिग्री अल्कोहल कैसे हमारा Victor Meyer Test और रेड कलर को शो करता है। सबसे पहले बनाते हैं R C H two O H, क्या ये मेरा वन डिग्री अल्कोहल है। ये रिएक्ट करता है किससे? पी आई टू से, मतलब कि one degree alcohol reacts with iodine in the presence of phosphorus and it forms iodide और अल्काइल आयोडाइड। Any doubt? क्या था फॉर्मेट? आर ओ एच, ये R O H plus P I two plus A G N O two. जैसे ही A G N O two से रिएक्ट करेगा क्या होगा, यहाँ से आयोडीन चला जाएगा और क्या आ जाएगा, R C H two N O two. A G I यहाँ पे अलग होता है जो कि हमें लिखना नहीं है because it is not our required product, हमें इसको यूज करना है। तो अब ये रिएक्शन करता है, क्या था format? R O H plus P I two plus A G N O two plus H N O two. अब इस एच एन ओ टू को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एच ओ एन ओ, बात एक ही है। ऐसा इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आप इजीली समझ सको। ये एच टू दिख रहा है और ये ऑक्सीजन दिख रहा है, इसको मैंने बाहर निकाल दिया, क्या बन जाएगा आर सी एन ओ टू, और यहाँ पे क्या बॉन्डेड हो जाता है, एन ओ एच। देखो ये रहा एन, ये बच गया था, ये ऑक्सीजन बच गया था और ये हाइड्रोजन बच गया था। तो ये तीनों इससे बॉन्डेड हो जाते हैं विद डबल बॉन्ड, क्योंकि नाइट्रोजन को तीन बॉन्ड चाहिए होता है अपने वैलेंसी कंप्लीट करने के लिए। एक वो बनाता है ऑक्सीजन के पास और बाकी दो कार्बन के साथ, इसलिए यहाँ पे आ गया डबल बॉन्ड। ये प्रोडक्ट किससे रिएक्ट करता है हमारा, एन ओ एच से। And if there is a one degree alcohol it will show red colour. Red से लिख लेते हैं इसे, तो red colour. Any doubt? Simple था। सेम एज इट इज होगा मेरा टू डिग्री अल्कोहल के साथ, कुछ भी अलग नहीं होगा। इसको हम यहाँ पे करते हैं और एक साथ लिखते हैं, कुछ भी रफ नहीं करेंगे, जिससे कि आप इजीली समझ सको। ये रहा टू डिग्री अल्कोहल, ये सी एच ओ एच आएगा, ये रिएक्शन करेगा हमारा पी आई टू से। सेम क्या बनेगा देखो, सी आई आ जाएगा आगे एच के साथ, यहाँ पे आर होगा, यहाँ पे आर होगा, क्या हो जाएगा ए जी एन ओ टू से रिएक्ट करेगा, फिर क्या बनाएगा आर सी आर एच और आयोडीन की जगह क्या आ जाएगा एन ओ टू। देखो आयोडीन बहुत जल्दी रिलीज होता है क्योंकि आयोडीन का साइज बहुत बड़ा होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत कम होते हैं। अभी रिएक्ट करेगा मेरा किससे, एच एन ओ टू से, इसको हम एच ओ एन ओ भी लिख सकते हैं। एच ओ एन ओ क्यों लिखा है आप देखो, आप समझोगे। ये एच और ये ओ एच मिलकर क्या अलग कर देंगे, एच टू अलग कर देंगे। तो जैसे यहाँ से एच टू अलग हो जाएगा क्या बनेगा देखो, आर सी, ये एन ओ टू ऐसे का ऐसे ही, ये आर ऐसे का ऐसे ही, और यहाँ आ जाएगा एन ओ। अब यहाँ सिंगल बॉन्ड के साथ आएगा क्योंकि ऑक्सीजन के साथ क्या बना देगा, डबल बॉन्ड बना देगा। और जब ये रिएक्ट करता है हमारा एन ए एच के साथ, तो ये टू डिग्री अल्कोहल होने की वजह से कैसा कलर देगा, ब्लू कलर देगा। समझ में आ गया? ये रहा ब्लू कलर, ये रहा रेड कलर। क्यों दे रहा है? क्योंकि वन डिग्री रेड देता है, टू डिग्री ब्लू देता है। दो रिएक्शन आपको समझ में आ गई है, बहुत ईजी है। थ्री डिग्री देखना आप खुद कर लोगे, एक बार नोट्स में भी देख लेते हैं। टू डिग्री देखो, वैसे पी आई टू से रिएक्ट कर रहा है, फिर ए जी एन ओ टू से, फिर एच एन ओ टू से, फिर एन ओ एच से, और कैसा कलर देता है, ब्लू कलर। देखो यहाँ पे ना डबल बॉन्ड नहीं बनाया क्योंकि अंडरस्टूड वाली बात है, क्योंकि ऑक्सीजन हमेशा दो बॉन्ड बनाता है। अब हम देखते हैं थ्री डिग्री अल्कोहल के लिए, बहुत सिंपल है, अब आप ये खुद कर लोगे देखना। देखो आर आर आर, ये क्या बन गया मेरा थ्री डिग्री अल्कोहल। किससे रिएक्शन करता है, पी आई टू से। क्या बनाता है, आयोडाइड बनाएगा, एल्काइल आयोडाइड कह सकते हैं आप इसे। तो R C R R then I, ये रिएक्शन करता है किससे, ए जी एन ओ टू से।
सेम वही आयोडीन क्या होगा, रिप्लेस हो जाएगा, तो आर सी आर आर, यहाँ क्या हो जाएगा, एन ओ टू। ये रिएक्शन करता है मेरा किससे, एच एन ओ टू से या फिर एच ओ एन ओ से। यहाँ पर हमेशा एच टू रिलीज हो रहा था, देखो यहाँ पे भी एच टू बना रहा था और यहाँ पे भी एच टू बना रहा था, देखो ये रेड से बना रखा ना मैंने। लेकिन क्या यहाँ पे कोई हाइड्रोजन है इस कार्बन के पास जो एच टू ओ बनाने के लिए हेल्प करेगा? है ही नहीं। जब है नहीं तो रिएक्शन नहीं होगी, मतलब कि आगे नो रिएक्शन। और जब रिएक्शन ही नहीं हो रही है तो कलर कैसा आएगा, कलरलेस, कुछ भी कलर में चेंजेस नहीं होंगे, जैसा पहले था वैसे बाद में। आई होप आपको ये सारी बातें समझ में आई होगी। एक भी आपने सीख लेना ये वाली, ये भी आप खुद कर लोगे, ये भी आप खुद कर लोगे। देखो थ्री डिग्री तो रिएक्ट ही नहीं कर रहा है और ये दोनों बहुत सिंपल है। तो आपको फॉर्मेट याद होना चाहिए। फॉर्मेट कौन सा, ये वाला, दैट अल्कोहल रिएक्ट करता है पी आई टू से, फिर ए जी एन ओ टू से, फिर एच एन ओ टू से, देन एन ओ एच से। एंड वन डिग्री रेड देता है, टू डिग्री ब्लू देता है, थ्री डिग्री कलरलेस देता है। बात करता है Victor Meyer test complete. And ये नोट्स भी डाउनलोड कर लेना डिस्क्रिप्शन से। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे ल्यूकास टेस्ट, वो तो बहुत ही सिंपल है, इससे भी सिंपल है। तब तक आप ये नोट्स को डाउनलोड करो। एंड लास्ट क्लास में मैंने आपसे एक सेल्फ असेसमेंट पूछा था, उसका आंसर देख लेते हैं। ये था वो self assessment that which one will be easily dehydrated, one degree, two degree और थ्री डिग्री एंड वाई। तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। इसका आंसर क्या होगा, थ्री डिग्री होगा। थ्री डिग्री क्यों होगा वो देख लो। देखो जो थ्री डिग्री होता है हमारा, उसके पास तीन अल्काइल ग्रुप होते हैं। ये रहे वो थ्री अल्काइल ग्रुप। और जब ये डिहाइड्रेट होता है एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में, तो क्या बनाता है, सी एच थ्री। किसी भी एक कार्बन से हम एक हाइड्रोजन कम कर लेते हैं, C H three plus H two, ये बनता है। एंड अगर आपको याद होगा कि मैकेनिज्म में इसके कार्बोकैटायन बनना था और मैंने कहा भी था कि इस स्टेप टू में इसका आंसर है। तो क्योंकि थ्री डिग्री अल्कोहल का कार्बोकैटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन होता है, स्टेबल होने का रीज़न ये होता है because it has three alkyl group, जो कि उसके कार्बोकैटायन को क्या करते हैं, ज़्यादा स्टेबल बनाते हैं। तो ज़्यादा कार्बोकैटायन के स्टेबल होने की वजह से three degree will be easily dehydrated. इतना सा आपको आंसर लिखना था कमेंट में, तो आंसर किया करो, एग्जाम की प्रिपरेशन साथ साथ में होती रहेगी। एंड ये नोट्स की टेंशन मत लेना, ये नोट्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे डालकर डाउनलोड करके पढ़ाई करना। तो तब तक आप इससे पढ़ाई करो और अपना और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखो। Thank you.